भाई लोग कैसे हो? तो आज की वीडियो थोड़ी सी स्पेशल है और आज की वीडियो होने वाली है ceramic coating के ऊपर। तो आप ये वीडियो कंप्लीट देखो, आपके काफ़ी पैसे बचा सकती है और साथ ही साथ में आपके बाइक को भी प्रोटेक्ट करने में ये वीडियो काम आएगी। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोग ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और instragram पे भी फॉलो करो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दो ताकि जब मैं वीडियोज़ अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। पहले बात करते हैं ceramic coating क्या है, फिर बात करेंगे इस प्रोडक्ट की। तो देखो, आपने सुना होगा teflon coating, या आप कभी बाइक खरीदते हो तो आप सर्विस सेंटर में जाते हो तो बोलते हैं भाई teflon coating कर दें। तो जैसे teflon coating होती है वैसे ही होती है ceramic coating, और एक वैक्स कोटिंग भी होती है। ये दो तीन तरह की कोटिंग होती है, बट इसमें सबसे एडवांस और सबसे जो अच्छी कोटिंग होती है वो होती है ceramic coating, और ये बहुत ही कॉस्टली होती है। अगर आप इसको कहीं बाहर से कराते हो, जैसे मैंने अपने Dominar के लिए ceramic coating पता किया तो कॉस्ट जो पड़ रहा था Dominar में ceramic coating का वो था अराउंड थ्री थाउजेंड के आसपास। तो बहुत ही कॉस्टली ये कोटिंग होती है। और यहाँ पे अगर teflon और दूसरी कोटिंग की बात करें तो ये उन सब का बाप है, मतलब बहुत ही अच्छी है। अगर जैसे जैसे आप teflon कराते हो तो आपकी बाइक केवल एक से दो महीने तक ही प्रोटेक्ट रहेगी, लेकिन आप ceramic coating कराते हो तो आपकी बाइक एक से डेढ़ साल तक प्रोटेक्ट रहेगी, ठीक है। और ceramic coating के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, जैसे आपकी बाइक रस्ट फ्री हो जाती है और वाटर रेसिस्टेंट हो जाती है और हीट रेसिस्टेंट भी हो जाती है। मतलब आपकी जो बाइक का कलर होगा वो एक साल तक इन सभी चीज़ों से प्रोटेक्ट रहेगा। तो है ना कमाल की बात। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये ceramic coating बाहर से करवाना बहुत ही कॉस्टली होता है, मतलब आपको दो से तीन हज़ार रुपये आप पकड़ लो, दो से तीन हज़ार रुपये आपको लगेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारे पास ये प्रोडक्ट है, ये ceramic coating है जो कि मात्र छः से सात सौ रुपये में है और सेम वही ceramic coating है, बट इसको अपने को करना क्या कि घर में करना है, ठीक है। तो इसलिए हमें इतना चीप पड़ रहा है। तो मतलब अगर आप घर पे करते हो ceramic coating इसके थ्रू तो आपको छः से सात सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। आप बाहर कराते हो तो बहुत ही कॉस्टली है। और जनरली मैंने देखा है कि नॉर्मल बाइक में कोई करवाता भी नहीं है, ये केवल सुपर बाइक या कार में ही करवाते हैं। बट फिर भी अपने को तो बाइक तो बाइक होती है ना, मतलब अगर अपन प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं तो अपन बिल्कुल करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास है ये ceramic coating, तो खरीदने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो। और इसको आप एक बार पास से देख लो, ये है ceramic coating का बॉक्स, ऐसा कुछ आपको बॉक्स मिलेगा। और इसको खरीदने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, तो आप वहाँ से आप खरीद सकते हो। और बाकी अभी मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे ये वर्क करता है, वो सभी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। इसका ये बॉक्स देखो, यहाँ पे सारी डिटेल लिखी हुई है, कैसे आपको यूज़ करना है, क्या क्या इसके फीचर्स हैं, क्या क्या आपको ये प्रोवाइड करती है। यहाँ पे आप देखो nine H M R fix लिखा हुआ है और ऑटो ceramic coating ये लिखा हुआ है। तो ये है इसका बॉक्स, और बॉक्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और बॉक्स के अंदर आपको ये मिल जाता है इतनी सारी चीज़ें, मतलब ये ceramic coating की थर्टी एम एल की बॉटल है जो कि एक बाइक के लिए इफिशियंट है। मतलब आपकी एक बड़ी बाइक है तो आप इजीली इसको कर सकते हो और आराम से दो से तीन कोट आप इसको कर सकते हो। फिर आपकी बाइक के कलर प्रॉपर एक साल तक प्रोटेक्ट रहेगा सभी चीज़ों से। और इसके साथ में आपको एक छोटा सा ये वाइप करने के लिए क्लॉथ मिल जाता है और ये है स्पंज जो, जो कि अभी मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाऊंगा कैसे इसको यूज़ करना है। तो ये कुछ आपको बॉक्स के अंदर मिलता है, तो आप इसको किसी भी बाइक में कर सकते हो। जैसे कि आप देखो ये हमारे पास Dominar जो है ये मैट फिनिश की बाइक है, तो अभी अपन मैट फिनिशिंग में ट्राई करेंगे और देखते हैं कि मैट फिनिशिंग में कैसे वर्क करता है। कि अगर आप कोई बाइक है शाइनी कलर की, किसी भी कलर का बाइक है तो आप कर सकते हो। तो चलो अभी इसको अप्लाई करते हैं और अप्लाई करके आपको दिखाते हैं कैसे वर्क करता है। और हाँ, एक और बात, अप्लाई करने से पहले आपको बाइक को अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। बाइक अच्छे तरीके से धुली होनी चाहिए, जो व्हील्स है वो भी अच्छे तरीके से वॉश होने चाहिए और कोई भी डस्ट पार्टिकल आपकी बाइक में नहीं होना चाहिए और बाइक पूरी तरह से ड्राई होनी चाहिए। और दूसरी एक और बात कि अप्लाई करने के बाद, जैसे आप ये अप्लाई करने का पूरा प्रोसीजर आप कर लेते हो, उसके बाद आपको दो से तीन दिन तक बाइक को बिल्कुल भी वॉश नहीं करना है, क्योंकि दो से तीन दिन तक इसको सेटल होने में लगता है। तीन दिन के अंदर ये पूरी बाइक में अच्छे तरीके से सेटल हो जाएगा और हार्ड हो जाएगा, वही उसके बाद ही आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखो कि इसको अप्लाई करने के बाद दो से तीन दिन तक आप बाइक को नहीं धोओगे, ठीक। तो अभी चलो इसको अप्लाई करते हैं और दिखाते हैं कि कैसे इसको अप्लाई करना है।
ओके, तो बाइक अच्छे तरीके से वॉश हो गई है, ये आप देख सकते हो। और आपको ध्यान ये रखना है अप्लाई करने से पहले कि बाइक पूरी तरह से ड्राई होनी चाहिए और उसमें कोई भी डस्ट पार्टिकल नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये है ceramic coating, बॉक्स के अंदर आपको ये सब मिलता है और बॉक्स के अंदर आपको एक मैनुअल भी मिलता है। तो आप यूज़ करने से पहले या फिर अप्लाई करने से पहले मैनुअल को अच्छे तरीके से पढ़ लो, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल अपन रखते हैं मैनुअल को साइड में। और आपको बता दूं, ये ceramic coating अप्लाई करने से पहले आप इसमें कोई सी भी पॉलिश अप्लाई कर सकते हो। पॉलिश हो गया, शाइनर हो गया, या कि फिर थिनर, या कुछ भी ऐसा जो कि डस्ट को अच्छे तरीके से रिमूव कर दे, जो भी हो, मतलब छोटे पार्टिकल्स। बाद अब अपन अप्लाई करते हैं ceramic coating. तो ये देखो कैसे अप्लाई करना है। करने के लिए आपको करना क्या है, जो ये वाइप करने के लिए क्लॉथ है ना, उसको आप अपने जो छोटा सा स्पंज है या जो भी बोलते हो आप इसको, इस पर अच्छे तरीके से लपेट लो। और ceramic coating के लगभग चार से पाँच ड्रॉप है ना, एक आपको स्ट्रेट लाइन में डालना है ऐसे, ठीक है। चार से पाँच ड्रॉप आप पहली बार में डालें और फिर उसको क्या करना है, एक सही तरीके से जेंटली आपको अच्छे तरीके से अप्लाई करना है ऐसे। फिर आप दो से तीन ड्रॉप लें और अप्लाई करें।
और आपको बता दूं, जैसे ये मैट फिनिशिंग की बाइक है तो इसमें मैं केवल एक कोट ही अप्लाई कर रहा हूँ। आप चाहो तो दो कोट या तीन कोट अप्लाई कर सकते हो, बट फिलहाल मैं अभी एक कोट ही अप्लाई कर रहा हूँ। तो ये देखो अभी कैसा लग रहा है अपना फ्यूल टैंक, एकदम बहुत सॉलिड तरीके से शाइन कर रहा है। और अभी देखो देखने में सही लग रहा है। और दो से तीन दिन तक आपको बाइक को धोना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। और आप ये अपनी बाइक के प्रोटेक्शन के लिए ज़रूर अप्लाई करें। ख़रीदने के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से आप ख़रीद सकते हो। और बताओ वीडियो कैसा लगा।